नागदा नगर पालिका परिषद द्वारा पीआईसी की साधारण सभा की बैठक आहूत की गई। साधारण सभा में कांग्रेस, बीजेपी के पार्षद, पीआईसी सदस्य मौजूद रहे। नागदा नगर पालिका परिषद के पार्षदों ने लोहा भ्रष्टाचार और अन्य भ्रष्टाचारों की परत उधेड़ना शुरू कर दी। परिषद के अध्यक्ष और परिषद के अधिकारियों ने बातों को नजरअंदाज कर एजेंडे की बिंदुओं पर बात करने को कहा। इतना ही नहीं, नगर परिषद अध्यक्ष संतोष ओपी गहलोत ने यहाँ तक पार्षदों को कहा कि मर्यादा में रहें, बोलना मुझे भी आता है, मैं दुनिया चलाती हूँ। ऐसे में कांग्रेस और बीजेपी के पार्षदों ने बाहर का रास्ता पकड़ लिया और बैठक का बहिष्कार कर दिया। नगर पालिका के सीएमओ से विधायक तेज बहादुर सिंह चौहान ने पूछा कि क्या अब कोई नियम है जिससे इस बैठक को हम सदन की कार्रवाई को आगे बढ़ा सकें। सीएमओ ने कहा कि बैठक को अगले दिनांक में कर सकते हैं, पुनः सबको आमंत्रित किया जाएगा। वार्ड क्रमांक एक की पार्षद उषा सिसोदिया ने कहा कि मुझे यही नहीं पता कि मैं किस पद पर पीआईसी सदस्य हूं, आप मेरा इस्तीफा लीजिए और साइन कीजिए।
कल भारतीय जनता पार्टी के पार्षद एवं कांग्रेस के पार्षदों ने एक विरोध नगर परिषद के कक्ष में जताया है। किस तरह का विरोध था और क्या मामला था?
विरोध <clears throat> नहीं था, वो हमारी पार्टी के जो हमारे नगर पालिका के जो अध्यक्ष हैं उनको ये अवगत कराना था कि जो अनियमितता प्रशासन के द्वारा जो यहाँ के जो अधिकारी है, इंजीनियर है, कर्मचारी है या अन्य जो भी लोग इससे जुड़े हुए हैं, उनके द्वारा जो अनियमितता की जा रही है उसके लिए हम आपको नगर पालिका अध्यक्ष जी को हमने विशेष सत्र बुलाने के लिए आवेदन निवेदन भी किया और आगे कलेक्टर साहब को भी हमने निवेदन किया था और उन्होंने वहाँ से कहा भी सही कि आप विशेष सत्र बुलाइए, क्योंकि हमारे यहाँ पर नगर पालिका में भंगार चोरी का एक बहुत बड़ा मामला आया था। जब परिषद बनी थी उसके शायद दो या तीन महीने के बाद में ही वहाँ पर मेन बस स्टैंड के ऊपर जो हमारी नगर पालिका है वहीं पर एक गोडाउन है। गोडाउन के अंदर हमारे पास जितना भी स्पेयर पार्ट्स निकलता है, जो एल्यूमिनियम भी हो सकता है, कॉपर है, तांबा है या इस तरीके की जो भी चीज़ें हैं वो हम वहाँ पर रखते हैं और वहाँ से वो चीज़ चोरी हो जाती है और चोरी भी इस मात्रा में होती है कि पूरा गोडाउन ही खाली हो जाता है। अब इतनी बड़ी मात्रा में अगर कोई व्यक्ति बीच बाज़ार में से अगर कोई चीज़ निकाल के ले जाएगा तो वो कैमरों में भी आया होगा या नगर पालिका के कैमरे हैं या जो पुलिस प्रशासन द्वारा कैमरे लगाए गए हैं या एनीथिंग जो भी व्यवस्थाओं से या उसकी छानबीन हम बड़ी अच्छी तरीके से करा सकते थे, मगर उसको सिर्फ ये एक फ़ोन लगाया गया थाने में कि साहब हमारे यहाँ चोरी हो गई है और कंप्लेन करके उस मामले को दबा दिया। जब मैंने उसके संज्ञान लिया थाने जा कर के कि साहब ये हमारे यहाँ चोरी हुई थी, आपने इसमें क्या कार्रवाई की? बोले साहब आपके यहाँ के सीएमओ साहब हमारे साथ में कॉपरेट नहीं कर रहे हैं। हमने उनसे फुटेज वगैरह मांगी तो उन्होंने दी नहीं, अगर वो कॉपरेट करते हैं तो ये कार्रवाई आगे बढ़ेगी, अन्यथा हम कैसे इस काम को, इस कार्रवाई को आगे बढ़ाएँगे। तो मैंने सीएमओ साहब से जाके बोला कि यार हमारे यहाँ पर इतनी बड़ी भंगार की चोरी हो गई है, राजस्व की हानि हो रही है और आप इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रहे हो?
तो उन्होंने कहा कि हाँ मैं दिखवाता हूँ और उन्होंने जाके ऐसा कैसा अध्यक्ष जी के सामने बोला कि अरे वो महेंद्र सिंह जी आए हैं और वो उस मामले को, मैटर को बहुत अच्छी तो वो बार बार उठा रहे हैं तो बोले कि आप उनसे बात करो। तो अध्यक्ष जी ने मेरे को बुलाया और बोला कि यार इसमें हमारी बदनामी होगी, इस मैटर को हम रहने देते हैं। तो मुझे बड़ा विचित्र लगा कि भाई इस मैटर को हमारे नगर जो हमारे जो आज हमारे नगर जो आज हमारे सुप्रत है, यहाँ अच्छा काम करना हमारी ज़िम्मेदारी है, यहाँ की जो जनमाल जो भी हमारा उसकी सुरक्षा करना हमारा प्रथम दायित्व है। और आज हमारे यहाँ चोरी हो गई और हम कह रहे हैं कि हमारी इसमें बेइज्जती हो जाएगी। मुझे तो नहीं लगता कि इसमें कोई बेइज्जती वाली बात है।
देखिए, विरोध क्यों हो रहा? सबसे पहली महत्वपूर्ण बात यह है कि जिस परिसर को हमने एक चाय पी के बनाया है, पार्षद ने अध्यक्ष को चुना है और निस्वार्थ भाव से जो भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति है, उस रीति नीति के अनुरूप हमने अध्यक्ष को चुना है। तो फिर आज ऐसा क्या हो गया कि हम बारह लोगों को उस परिसर को वर्कआउट करना पड़ा। पहली चीज़ देखिए, विरोध कब होता है कि जब कहीं तानाशाही होती है या फिर हमसे बड़े जो लोग हैं वो हमारी बात को कहीं सुनी अनसुनी कर देते हैं। मैं आता हूँ विषय पे। आउटसोर्स की जब भर्ती हुई थी, आउटसोर्स का जब टेंडर लगा था, परिसर में इस आउटसोर्स को लाया गया था, तब उस परिसर में हमने ये स्पष्टीकरण करा था कि आप इस आउटसोर्स को नियम अनुसार करें, आप जो करने जा रहे हो उसमें अनियमितता है, पब्लिक हम पर हंसेगी क्योंकि ये पब्लिक है, ये सब जानती है। उन्होंने हमारी बात को स्वीकार नहीं किया। 125 लोग की आउटसोर्स में भर्ती कराई और उस आउटसोर्स को अगर आप आरटीआई के तहत निकालेंगे तो जाने कितनी अनियमितता उसमें पाई जाएगी। जैसे कि 125 लोगों को तनख्वाह नगर पालिका के द्वारा दी जाती है। आप मुझे बताइए कि आपको नागदा शहर किसी भी कंडीशन में आज स्वस्थ दिखाई दे रहा? माननीय भारतीय जनता पार्टी के विधायक आदरणीय तेज बहादुर सिंह चौहान साहब चाहते हैं कि नागदा स्वस्थ हो, नागदा स्वस्थ हो, नागदा स्वच्छ रहे। तो कैसे स्वच्छ रहेगा जब 125 लोगों के नाम पर जो पैसा निकाला जा रहा है वो शायद शायद अन्य कहीं कहीं किन्हीं लोगों के जेब में जा रहा है। 25 लोग इस नागदा नगर में कहीं काम नहीं कर रहे। मैं मीडिया के साथियों से भी निवेदन कर रहा हूँ और खुली चुनौती भी दे रहा हूँ लोगों को, आप 36 वार्डों में कहीं पे भी चले जाइए, आप कहीं आपको सफाई नहीं दिखेगी। मैं मेरे वार्ड की बात करता हूँ, वार्ड क्रमांक 14 में आप पधारो। इस न्यायपालिका के अध्यक्ष, जिसको हम न्यायाधीश महोदय कहते हैं, मजिस्ट्रेट कहते हैं, मजिस्ट्रेट के बंगले के पीछे का आप जाके नाला देखेंगे तो शायद आपको लगेगा कि आप किसी गांव खेड़े के पंचायत में निवासरत हो। ऐसे दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति में हमारा विरोध करना जायज है और सत्यमेव जयते, जब तक निर्णय अपनी स्थिति तक नहीं पहुंच जाता तब तक हम विरोध करते रहेंगे।